हेलो बच्चों, क्या आपने कभी किसी नदी को देखा है? आज हिमालय की बेटियाँ के पाठ में हम हिमालय की नदियों को बेटियों के रूप में पढ़ेंगे। तो आओ बच्चों, शुरू करते हैं। इस पाठ के लेखक नागार्जुन हैं। इन्होंने हिमालय की नदियों को बेटियों के रूप में चित्रित किया है। लेखक ने इन नदियों को मानव भावनाओं और संबंधों से जोड़ते हुए उनके विभिन्न रूपों का वर्णन किया है। आओ बच्चों, इस पाठ को समझते हैं। इस पाठ में लेखक ने हिमालय और उससे निकलने वाली नदियों के बारे में बताया है। लेखक कहते हैं कि हिमालय से बहने वाली गंगा, यमुना, सतलुज आदि नदियाँ दूर से शांत, गंभीर, अपने आप में खोई हुई और संभ्रांत महिला की भांति दिखाई देती थीं। लेखक के मन में इनके प्रति माँ, दादी, मौसी और माँ रूपी श्रद्धा के भाव थे। परंतु जब लेखक ने इन नदियों को हिमालय के कंधे पर चढ़कर देखा तो उन्हें आश्चर्य होने लगा कि नदियाँ मैदानों में उतरकर इतनी विशाल कैसे हो जाती हैं। लेखक को हिमालय की इन बेटियों की बाल लीलाओं को देखकर आश्चर्य होता है। हिमालय की इन बेटियों का न जाने कौन सा लक्ष्य है जो इस प्रकार से बेचैन होकर बह रही हैं। नदियाँ बर्फ की पहाड़ियों में, घाटियों में और चोटियों पर लीलाएं करती हैं। लेखक को लगता है देवदार, चीड़, सरसों, चिनार आदि के जंगलों में पहुंचकर शायद इन नदियों को अपनी बीती बातें याद आ जाती होंगी। सिंधु और ब्रह्मपुत्र दो महानदियाँ हिमालय से निकलकर समुद्र में मिल जाती हैं। हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में भी लेखक को कोई झिझक नहीं होती। कालिदास के यक्ष ने अपने मेघदूत से कहा था कि बेतवा नदी को प्रेम का विनम्य देते जाना, जिससे पता चलता है कि कालिदास जैसे महान कवि को भी नदियों का सजीव रूप पसंद था। काका कालेलकर ने भी नदियों को लोक माता कहा है, लेकिन लेखक इन्हें माता से पहले बेटियों के रूप में देखते हैं। कई कवियों ने इन्हें बहनों के रूप में भी देखा है। एक दिन लेखक की तबीयत कुछ ढीली थी, मन भी उचाट था। वह पानी में पैर लटका कर बैठ गए और सच में थोड़ी ही देर में उनका मन तरोताज़ा हो गया और वह गुनगुनाने लग गए।
आओ बच्चों, अब इस पाठ के प्रश्नों के उत्तर देते हैं। प्रश्न एक, नदियों को माँ मानने की परंपरा हमारे यहाँ काफ़ी पुरानी है, लेकिन लेखक नागार्जुन उन्हें और किन रूपों में देखते हैं? उत्तर, नदियों को माँ मानने की परंपरा हमारे यहाँ काफ़ी पुरानी है, लेकिन लेखक नागार्जुन उन्हें बेटियों, प्रेयसी वे बहन के रूपों में भी देखते हैं। प्रश्न दो, सिंधु और ब्रह्मपुत्र की क्या विशेषताएं बताई गई हैं? उत्तर, सिंधु और ब्रह्मपुत्र दोनों महानदियां हैं जिसमें सारी नदियों का संगम होता है। ये दो ऐसी नदियां हैं जो दयालु हिमालय के पिघले हुए दिल की एक एक बूंद से निर्मित हुई है। इनका रूप इतना लुभावना है कि सौभाग्यशाली समुद्र भी पर्वतराज हिमालय की इन दो बेटियों का हाथ थामने पर गर्व महसूस करता है। इनका रूप विशाल और विराट है। प्रश्न तीन, काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता क्यों कहा है? उत्तर, काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता इसलिए कहा है क्योंकि ये युगों से एक माँ की तरह हमारा भरण पोषण करती रही हैं। ये हमें पीने को जल तथा मिट्टी को उपजाऊ बनाने में सहायक होती हैं। जिस तरह माता तमाम कष्ट सहने के बावजूद अपने पुत्रों का भला चाहती हैं, उसी तरह नदियां भी मानव द्वारा दूषित किए जाने के बावजूद जगत का कल्याण करती हैं। प्रश्न चार, हिमालय की यात्रा में लेखक ने किन किन की प्रशंसा की है? उत्तर, हिमालय की यात्रा में लेखक ने इसके अनुपम छटा की, इनसे निकलने वाली नदियों की, उठखेलियों की, बर्फ से ढकी पहाड़ियों की सुंदरता की, पेड़ पौधों से भरी घाटियों की, देवदार, चीड़, सरो, चिनार, सफेदा, कैल से भरे जंगलों की प्रशंसा की है।
जैसे कि अब आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ आ गया है। अब आप EduRev App से इस चैप्टर के नोट्स से पढ़ाई कर सकते हैं। साथ ही इस चैप्टर के एमसीक्यू टेस्ट भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। और सिर्फ ये चैप्टर नहीं, आप सभी चैप्टर्स की पढ़ाई EduRev App से कर सकते हैं। EduRev App पर आपको ऐसे ही सभी सब्जेक्ट्स के सारे चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स, नोट्स और ऑनलाइन टेस्ट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, जैसे कि साइंस, एसएसटी, मैथ्स, इंग्लिश और हिंदी। EduRev App से पढ़ना आज ही शुरू कीजिए।